हाय बच्चों, क्या हालचाल। तो मैंने आपको प्रॉमिस किया था कि इलेवेंथ की पढ़ाई के साथ साथ आपको ट्वेल्थ के टॉपिक्स का रिवीजन भी करवाता रहूंगा। तो आज बेटा उसी का एक और सेशन है और आज हम लोग करने वाले हैं ट्वेल्थ का टॉपिक जिसका नाम है insertion of dielectric in the capacitor. ठीक है, ये बड़ा अच्छा टॉपिक है और इससे जो क्वेश्चंस बनते हैं ना वो भी बहुत अच्छे बनते हैं। मैं आपको एक बार क्वेश्चन दिखाता हूं क्या इससे क्वेश्चन आया था बहुत रिसेंट neet exam में। ये क्वेश्चन आया था जिसमें बोला गया था कि एक capacitor में जब हमने Dielectric लगाया बैटरी से डिस्कनेक्ट करने के बाद, तो कौन सा इसमें से सही होगा स्टेटमेंट, है ना। काफी अच्छा क्वेश्चन था। अभी हम इसको सॉल्व भी करेंगे, बट पहले पढ़ते हैं कि ये Dielectric लगाने से होता क्या है। देखिए, सबसे पहले थोड़ा सा बेसिक समझ लेते हैं, रिवीजन हो जाएगा। तो बेटा अगर ये दो capacitor प्लेट्स हैं और अगर मान लीजिए इस पे आपका पॉजिटिव चार्ज है, इस पे आपका नेगेटिव चार्ज है, ऐसा ही होता है, एक पे प्लस एक पे माइनस, है ना। तो अगर आप इसके बीच में इलेक्ट्रिक फील्ड निकालोगे तो इलेक्ट्रिक फील्ड इस तरफ होती है बेटा, ऐसे, है ना। This is the direction of electric field, plus से माइनस होता है, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में आपने पढ़ा है। तो अगर मैं इलेक्ट्रिक फील्ड की बात करूं तो ये होता है sigma divided by epsilon naught. Sigma is the charge density, यहां पे प्लस सिग्मा, यहां पे माइनस सिग्मा, और सिग्मा को हम बोलते हैं चार्ज अपॉन एरिया। तो sigma by epsilon naught is the electric field. अच्छा, और क्या निकालना होता है हमें यहाँ पे बेटा? capacitance अगर आप निकालोगे, मान लो इसके बीच का जो डिस्टेंस है दो प्लेट का वो d है और इसका जो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है वो a है, है ना। थ्री डी में एरिया ऐसे होगा। तो एरिया अगर a है, C जो capacitance कहलाता है is given by epsilon naught A divided by D, ठीक है, epsilon naught A divided by D। अच्छा, अब कितना पोटेंशियल डिफरेंस है दोनों प्लेट्स के बीच में? अगर पोटेंशियल डिफरेंस निकालना है तो उसका फॉर्मूला होता है V बराबर E इंटू D, वेद है ना, वेद, V यानी कि पोटेंशियल डिफरेंस बराबर electric field multiplied by distance between the two plates, V बराबर E इंटू D। कितनी एनर्जी स्टोर हुई है ना, एनर्जी, अगर एनर्जी को मैं U लिखता हूं तो बेटा तीन फॉर्मूले हैं उसके, हाफ सी वी स्क्वायर, ठीक है, Q square by two C and Q V by two. ये तीनों फॉर्मूले में से कोई सा भी आप लगा सकते हो। ये C और V के टर्म्स में, capacitance और वोल्टेज के टर्म्स में, ये चार्ज और C के टर्म्स में, ये चार्ज और V के टर्म्स में, जब जिसकी जरूरत है आपने लगा लिया, ठीक है। अब क्या है, इसके बीच में, दो प्लेट्स के बीच में हवा या वैक्यूम नहीं होता है, एक्चुअली एक मटेरियल होता है जिसको हम कहते हैं बेटा Dielectric. तो अभी हम पढ़ेंगे कि इस Dielectric को अगर इंसर्ट किया जाए, ये Dielectric है, ये दो काम करता है। एक तो ये capacitance को बढ़ा देता है ताकि आप ज्यादा चार्ज स्टोर कर पाओ पर यूनिट वॉल्यूम, क्योंकि capacitance का फॉर्मूला बेटा Q by V है ना, charge upon charge upon potential, I said volume, charge upon potential, ठीक है। तो सेम पोटेंशियल पे अगर ज्यादा चार्ज स्टोर करना है, सेम पोटेंशियल पे ज्यादा चार्ज, तो capacitance ज्यादा होना चाहिए। तो Dielectric के दो काम है, एक ये capacitance को बढ़ा देता है, दूसरा ये दोनों प्लेट्स के बीच में एक सपोर्ट स्टैब्लिश करता है, वरना ये अट्रैक्ट होके चिपक जाते, तो ये सपोर्ट बना के रखता है। और Dielectric का एक्चुअल मतलब है इंसुलेटर, ये एक्चुअली इंसुलेटर होता है, ठीक है। अब आपको अगर याद होगा कूलॉम्ब्स लॉ आपने पढ़ा होगा बेटा, four pi epsilon naught Q one Q two divided by R square. ये होता है फोर्स बिटवीन टू चार्जेस। ये तब है जब एयर या वैक्यूम हो, लेकिन जैसे ही बेटा कोई मीडियम इंट्रोड्यूस हो जाता है तो इसी फोर्स को हम लिखते हैं one upon four pi epsilon naught epsilon R, है ना, Q one Q two by R square. ये जो एप्सिलॉन आर है ना, रिलेटिव परमिटिविटी, इसी को डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट भी कहा गया है। बेसिक आइडिया ये है कि ये डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट होता है। तो अगर ऐसा केस था कि नहीं था कोई डाइइलेक्ट्रिक, तो इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला यही रहता, नहीं था डाइइलेक्ट्रिक capacitance का फॉर्मूला ये रहता। लेकिन अगर विथ डाइइलेक्ट्रिक लिखना हो तो आप क्या करेंगे बेटा, capacitance के फॉर्मूले में यहां पे एप्सिलॉन आर ऐड हो जाएगा या मल्टीप्लाई हो जाएगा, और एप्सिलॉन आर को ही यहां पे डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट के कहा जाता है। क्या कहा जाता है बच्चों? डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट के कहा जाता है। अब आप देखिए इस केस में बैटरी लगी हुई है, है ना, बैटरी लगी हुई है तो पोटेंशियल तो चेंज हो नहीं सकता, पोटेंशियल विल रिमेन सेम, है ना, पोटेंशियल विल रिमेन सेम। तो अब ऐसे सवाल उठते हैं कि पोटेंशियल का क्या होगा, चार्ज का क्या होगा, कौन चेंज होगा कौन नहीं होगा, जब आप capacitance को के टाइम्स कर दोगे, क्योंकि डाइइलेक्ट्रिक लगाने से एक चीज पक्की है कि capacitance अब कितने टाइम्स हो जाएगा, के टाइम्स हो जाएगा, और के जो है बेटा किसी भी डाइइलेक्ट्रिक मीडियम का ग्रेटर देन वन होता है। तो अगर के ग्रेटर देन वन है तो सोचो capacitance पहले कितना था, epsilon naught A by D, अब कितना है के टाइम्स, तो के की वैल्यू ग्रेटर देन वन है, इसलिए capacitance बढ़ा। अब इसको समझते हैं Insertion of Dielectric में क्या होता है। जब बात चलती है ना Insertion of Dielectric कि आपको एक capacitor के अंदर इंसर्ट करना है डाइइलेक्ट्रिक को, तो बेटा उसके दो कंडीशंस बनते हैं। पहला देखो, पहला मैं इसको दो पार्ट में डिवाइड करता हूं, बहुत बढ़िया से आपको एनालाइज करवाऊंगा। देखो पहला कि Insertion of Dielectric आपने किया और इस समय आपने रखा पोटेंशियल को कांस्टेंट, ठीक है, पोटेंशियल को कांस्टेंट रखा और फिर डाइइलेक्ट्रिक लगाया। दूसरा, आपने चार्ज को कांस्टेंट रखा और तब डाइइलेक्ट्रिक लगाया। ये दोनों अचीव कैसे करते होंगे? देखिए, अगर आपने बैटरी लगा रखी है, अगर आपने बैटरी कनेक्ट करके रखा है और कनेक्टेड बैटरी में ही आप अब धीरे धीरे यहां से, है ना, डाइइलेक्ट्रिक इसमें लगा रहे हो, तो क्या होगा बेटा, बैटरी बोलेगी मैं तो पोटेंशियल चेंज नहीं होने दूंगी भाई, क्योंकि मैं कनेक्टेड हूं अभी, है ना। तो बैटरी बोलेगी यहां अगर V पोटेंशियल है, मेरा पोटेंशियल V है, तो यहां का पोटेंशियल भी V और यहां का जीरो होना चाहिए, मतलब इनका भी डिफरेंस V ही होना चाहिए। तो बैटरी अगर कनेक्टेड है तो फिर पोटेंशियल चेंज नहीं हो सकता दो प्लेट्स के बीच का। तो बेसिक आइडिया ये है कि जब मैं कहता हूं कि पोटेंशियल कांस्टेंट पे डाइइलेक्ट्रिक लगाया, इसका मतलब ये है कि भाई बैटरी जो है वो कनेक्टेड रहेगी थ्रू आउट द प्रोसेस, है ना। जब भी आप बात करेंगे आपकी बैटरी उस समय कनेक्टेड है, बैटरी को लगा रखा है, हटाया नहीं है, उसके बाद आप Dielectric लगाते हो। लेकिन अगर सोचो चार्ज को कांस्टेंट रखना है तो इसमें क्या करते हैं, बैटरी को हम डिस्कनेक्ट कर देते हैं। क्या फायदा हुआ सर बैटरी को डिस्कनेक्ट करने का? देखो बैटरी से हमने पहले ना, बैटरी से पहले हमने इसको चार्ज करवा लिया capacitor को, ठीक, तो इसके पास प्लस चार्ज आ गया, इसके पास माइनस चार्ज आ गया। अब ये चार्ज तो यहाँ पे स्टोर हो चुका है इस पे और इस पे, प्लस और माइनस। अब हमने धीरे से बैटरी को हटा दिया। जब हमने बैटरी को हटा दिया बेटा, तो जो चार्ज यहां था और यहां था वो चार्ज कहां जाएगा? अब बैटरी तो गई, सर्किट कंप्लीट ही नहीं हो रहा, तो ये ओपन सर्किट सा बन गया। अब ये चार्ज ऐसा थोड़ी यहां से निकल के हवा में कूद जाएगा और आर्क बन के निकल जाएगा, ऐसा तो नहीं है। तो जो भी चार्ज था प्लेट पे वो अब चार्ज वहीं रहने वाला है, कहीं नहीं जाने वाला, इसीलिए चार्ज कांस्टेंट है। तो चार्ज कांस्टेंट अचीव करने के लिए हमने क्या किया बेटा, हमने सिंपल सा काम किया, बैटरी को हमने डिस्कनेक्ट कर दिया, डिस्कनेक्ट कर दिया। अगर इतना भी किसी को आता है ना, इतना भी कोई समझ पाता है ना, तो पता है अब मैंने क्या लिखा है, बैटरी डिस्कनेक्ट कर दिया तो चार्ज जो भी था वो कांस्टेंट रहेगा। अब देखो neet का सवाल, मैं इसके पूरे एनालिसिस करवाऊंगा, बट कोई बच्चा अगर बेसिक भी जानता है तो बेसिक्स कितने स्ट्रांग होते हैं। देखो एक पैरेलल प्लेट capacitor लिया, ठीक, बोलता है कनेक्ट किया एक बैटरी से एंड then battery को डिस्कनेक्ट कर दिया। अब आप बताओ कौन सा केस है, बैटरी डिस्कनेक्ट मतलब ये वाला केस है ना। सोचो बैटरी कनेक्टेड रहती तो पोटेंशियल सेम रहता, फिर पूरा एनालाइज करते, बट यहां पे एटलीस्ट बोल सकते हैं कि अगर बैटरी को डिस्कनेक्ट कर दिया तो जो भी चार्ज है capacitor के ऊपर वो कहीं जाएगा नहीं, कांस्टेंट रहेगा। अब आप ऑप्शंस देखो, आप ए बी डी को देखो भी मत, सी को देखो, charge on the capacitor is not conserved, not conserved है ना। हमें पता करना था इनकरेक्ट कौन सा है, सी ही तो है इनकरेक्ट। भाई जब आप बैटरी हटा दोगे, जब आप बैटरी को डिस्कनेक्ट कर दोगे, बैटरी अब नहीं है, बैटरी अब नहीं रही, निकल ली बैटरी, तो यहां जो चार्ज है, यहां जो चार्ज है वो तो रहेगा ही, वो तो चेंज नहीं होगा। इसका मतलब सही स्टेटमेंट ये होता कि जैसे ही आपने बैटरी को डिस्कनेक्ट किया, अब भैया चार्ज जो है वो कांस्टेंट रहेगा, लेकिन ये बोल रहा है नहीं रहेगा कांस्टेंट, तो ये गलत स्टेटमेंट है। अब मेरे को ए बी और डी अगर अभी नहीं भी आता है तो भी मेरा क्वेश्चन सॉल्व हो चुका है, बधाई हो, आंसर is सी। सिर्फ इतना पढ़ के हो गया। लेकिन अभी हम पूरा चेक करेंगे कि अगर ये गलत है, ठीक है ना, इसको हमने सेलेक्ट कर लिया इनकरेक्ट, तो ये करेक्ट होगा, ये करेक्ट होगा, ये करेक्ट होगा। अभी हम प्रूफ करेंगे कि ये करेक्ट है, ये करेक्ट है और ये करेक्ट है, ठीक है। आइए बेटा इसके एनालिसिस करते हैं, क्योंकि इस बार क्वेश्चन ये आ गया था, अगली बार कुछ और आ जाएगा, है ना। चलो देखते हैं, सारा एनालिसिस करते हैं बेटा। देखो पहले क्या करते हैं, यहां पे आते हैं। हमने बोला देखो भाई पोटेंशियल तो कांस्टेंट है, डन। अच्छा इसका एक छोटा सा ना डायग्राम बना लो, आसान हो जाएगा। ये capacitor, ये आपकी बैटरी, ठीक।
अब मैं दो चीजें लिखूंगा कि बिफोर कैसा था, बिफोर इंसर्टिंग Dielectric और आफ्टर, ठीक है ना। इसको थोड़ा ऊपर लिख लेते हैं ताकि जगह मिल जाए अपने को ना, थोड़ा सा अपन ऊपर लिख लेते हैं इसको। हाँ, यहां पे लिख लेते हैं कि बिफोर और यहां पे लिखते हैं आफ्टर। बिफोर मतलब Dielectric नहीं है, आफ्टर मतलब Dielectric आ चुका है। अब देखो, अब देखो, सबसे पहले बेटा शुरू करते हैं capacitance से, है ना, capacitance से शुरू करते हैं। अगर Dielectric नहीं था, मतलब बिफोर की बात चल रही है, तो कितना था capacitance? अभी अभी बताया था मैंने आपको, epsilon naught A divided by D, सही है ना, epsilon naught A divided by D. After में क्या हो जाएगा बेटा, आफ्टर में क्या हो जाएगा बेटा, देखो आफ्टर में हो जाएगा ये K times epsilon naught A by D, सही है ना, K is the dielectric constant. तो जैसे ही आपने Dielectric लगाया, capacitance तो K टाइम्स बढ़ गया बेटा। अच्छा, अब आते हैं पोटेंशियल पे। पोटेंशियल, पोटेंशियल अगर पहले V था, अभी भी V ही रहेगा क्योंकि कंडीशन ही ये है। देखो पोटेंशियल रिमेन्स कांस्टेंट है ना, V remains constant, तो V जो है आपका बिल्कुल सेम रहेगा। अच्छा, अब आते हैं बेटा चार्ज पे। देखो capacitance का फॉर्मूला होता है charge upon potential, Q by V आपने पढ़ा होगा। तो चार्ज का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, C इंटू we. Charge क्या हो जाएगा बेटा, C इंटू we. तो एक काम करते हैं, चार्ज का यहां पे फॉर्मूला लिख देते हैं ताकि हम आसानी से पता कर पाए। चार्ज होता है C इंटू we. अब सोचो यहां पे बिफोर में capacitance अगर C था और पोटेंशियल अगर V था तो चार्ज तो CV ही था, लेकिन आफ्टर में जब आपने Dielectric लगा दिया, अब बताइए capacitance C रह गया कि K इंटू C हो गया? K इंटू C हो गया, लेकिन पोटेंशियल वो सेम रहा। पोटेंशियल कैसा रहा भाई? सेम रहा। तो सोचो capacitance K इंटू C हो गया और पोटेंशियल V ही है, तो इसका मतलब अब ये चार्ज कितना हो जाएगा, Q कितना हो जाएगा, K टाइम्स CV, क्योंकि C has increased by K times, तो obviously charge will also increase by K times. ऐसी एनालिसिस करनी होती है बेटा, समझ आ रहा है? बेसिक बेसिक आइडिया लगा कैसे करना है। एक सेकंड ना, एसी ठंडा नहीं कर रहा, मेरे को पसीने आ रहे हैं। चलो रिमोट भी नहीं मिल रहा, कोई नहीं, बाद में देखते हैं। हाँ आइडिया लगा। हाँ तो मैंने capacitance देखा, पहले इतना था, बाद में K टाइम्स हो गया। मैंने वोल्टेज देखा, पहले भी V था, अभी भी V है, क्योंकि कंडीशन ही वही है, पोटेंशियल कांस्टेंट, बैटरी कनेक्टेड है तो चेंज नहीं होने देगा। चार्ज देखा तो पहले CV था, अब KCV हो चुका है। अब आते हैं एनर्जी पे। तो एनर्जी के लिए हम कौन सा फॉर्मूला लगाएं? हाफ सीवी स्क्वायर लगा लेते हैं, ठीक है, हाफ सीवी स्क्वायर लगा लेते हैं। तो सोचो पहले तो सी सी था और वी वी था, यानी कि एनर्जी थी हाफ सीवी स्क्वायर। अब कितना हो गया एनर्जी?
क्या सी चेंज हुआ है? चेंज हुआ है, के टाइम्स हुआ है, के टाइम्स सी, है ना। इसको आप लिख सकते हो के इंटू सी, पुराने capacitance से के टाइम्स ज्यादा। तो सोचो वी तो सेम रहा, इसका मतलब नई एनर्जी में के का ही फैक्टर आएगा, है ना। सी के से चेंज हुआ है तो एनर्जी भी के से चेंज हो जाएगी, यानी कि बढ़ जाएगी। तो मैं लिखूंगा हाफ के सी वी स्क्वायर। देखो कितना आसान है बेटा। अब पूछेगा चेंज इन एनर्जी निकालो तो फाइनल माइनस इनिशियल कर देना, आ जाएगा। हाफ सी वी स्क्वायर बाहर, अंदर आएगा के माइनस वन। ऐसे आप आराम से चीजों को निकाल सकते हैं, ठीक है ना। अच्छा एक और चीज, एक और चीज मैं आपको बताता हूं। देखो अगर मान लो आपके पास दो capacitor प्लेट्स हैं, प्लस सिग्मा माइनस सिग्मा, है ना। मान लो किसी एक पे आपको फोर्स निकालना है कि एक प्लेट पे फोर्स कितना लगा, है ना। तो फोर्स का फॉर्मूला पता है क्या होता है? Electric field multiplied by charge, है ना। Electric field multiplied by charge. इसमें बच्चा क्या गलती करता है मैं बताता हूं। फोर्स जब वो निकालने जाता है तो इलेक्ट्रिक फील्ड को ले लेता है सिग्मा बाय एप्सिलॉन not. बोलता है सर आपने पढ़ाया था दोनों प्लेट्स के बीच की electric field sigma by epsilon naught multiplied by charge. तो चार्ज क्या होगा? सिग्मा होता है चार्ज अपॉन एरिया, तो चार्ज होगा सिग्मा इंटू एरिया। तो बोलता है ठीक है सर सिग्मा इंटू एरिया, तो आंसर आता है sigma square A upon epsilon naught. But ये रॉन्ग है, ये गलत है। फॉर्मूला सही है बट वैल्यू गलत आई है। कैसे सर? अब मैं बताता हूं। जब आप फोर्स निकाल रहे हो किसी एक प्लेट पे तो आप नेट इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं लेते हो, ये नेट इलेक्ट्रिक फील्ड है। तो फिर क्या लेते हैं सर, नेट नहीं लेते तो? तो हम लेते हैं कि दूसरे प्लेट ने कितना इलेक्ट्रिक फील्ड लगाया पहले प्लेट पे। तो बेसिकली इसका फॉर्मूला ऐसा है कि फोर्स बराबर electric field by second plate multiplied by charge of first plate. ये तरीका होता है बेटा कि इलेक्ट्रिक फील्ड दूसरे वाले प्लेट ने कितना क्रिएट किया होगा इसके पास, मल्टीप्लाइड बाय इसका खुद का चार्ज। तो आपको पता होना चाहिए एक प्लेट का जो इलेक्ट्रिक फील्ड होता है वो होता है sigma by two epsilon naught. Basically sigma by epsilon naught कैसे आता है पता है? ये पॉजिटिव वाला इधर क्रिएट करता है अपने से दूर, और ये नेगेटिव वाला अपनी तरफ खींचता है वो। तो दोनों का sigma by two epsilon naught है अपना अपना, मल्टीप्लाइड बाई टू कर दो तो सिग्मा बाय एप्सिलॉन नॉट आ जाता है। तो नेट तो ठीक है ये है, बट जब आप फोर्स निकाल रहे हो ना तो आप क्या लोगे, आप लोगे सिर्फ सेकंड वाले ने कितना इलेक्ट्रिक फील्ड लगाया, तो सिर्फ एक प्लेट का तो वो होता है sigma by two epsilon naught multiplied by charge कितना फर्स्ट वाले का, तो चार्ज हो गया आपका sigma into A. Hence force is sigma square A upon two epsilon naught, है ना। अब मेरा आप बच्चों से सवाल है बहुत सिंपल सा कि इस केस में फोर्स जो है किस फैक्टर से चेंज होगा। देखो मैं लिख देता हूं यहां पे फॉर्मूला पहले तो ना, पहले तो बेटा मैं यहां पे फॉर्मूला लिख देता हूं। कहां गया टेबल, ये रहा। तो देखो फोर्स का क्या फॉर्मूला था भाई, sigma square A upon two times epsilon naught, है ना। किस फैक्टर से, कितने फैक्टर से फोर्स चेंज होगा, चलिए देखते हैं।
देखिए बेटा, <clears throat> अगर मैं बात करूं चार्ज की, तो चार्ज अगर यहां सीवी था तो यहां के टाइम्स सीवी हो चुका है, मतलब चार्ज के टाइम्स बढ़ा है। तो अगर चार्ज बढ़ा है तो इसका मतलब चार्ज डेंसिटी भी बढ़ेगी, यानी कि सिग्मा भी बढ़ेगा। कितने के फैक्टर से? के के फैक्टर से। तो जैसे तुम लिखोगे ना के का फैक्टर लगाओगे तो यहां पे तो स्क्वायर था, तो के स्क्वायर सिग्मा स्क्वायर ए, मतलब यहां तो सिंपल लिख देते हैं पहले, यहां थोड़ा ना के लगाया है, यहां तो सिंपल है sigma square A upon two epsilon naught, यहां की बात कर रहा हूं मैं। तो सिग्मा में के का फैक्टर आया, के टाइम्स बढ़ा क्योंकि चार्ज के टाइम्स बढ़ा, तो ये आ जाएगा K square sigma square A upon two epsilon naught. अब सोचो जहां एप्सिलॉन नॉट होता है वहां भी तो के से मल्टीप्लाई करते हैं, जैसे कूलॉम्ब्स लॉ में किया था, capacitance में किया था, कुछ कुछ वैसा है ना। तो ये के और के, एक के कैंसिल हो जाएंगे, आप देखेंगे एक के का फैक्टर आ रहा है, मतलब फोर्स इंक्रीजेस बाय के। इसको करने का एक और तरीका बताता हूं मैं आपको। देखो <clears throat> फोर्स का फॉर्मूला मैंने क्या लिखा, electric field by second plate multiplied by charge on first plate, है ना, charge Q, charge on first plate. अब देखो पोटेंशियल होता है, पोटेंशियल होता है कितना, तो पोटेंशियल होता है sir electric field into D, electric field into D. अब सोचो पिछले केस में क्या सेम है सर, पोटेंशियल सेम है। क्या ये डिस्टेंस बढ़ाया आपने इन दोनों के बीच का? नहीं सर, वो भी सेम है। तो सोचो अगर पोटेंशियल सेम है according to our case, distance between plates बेटा सेम है अकॉर्डिंग टू our case, तो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या चेंज हो सकता है? नहीं हो सकता सर, उसको भी सेम रहना पड़ेगा, उसको भी सेम रहना पड़ेगा, है ना। तो इसका मतलब ये तो सेम रहा, इलेक्ट्रिक फील्ड में कोई चेंज नहीं आया। बट ये चार्ज का क्या? चार्ज तो बेटा के टाइम्स बढ़ा है, चार्ज तो के टाइम्स बढ़ा है, आपने देखा था अभी, है ना, के सीवी हो गया है। तो अगर चार्ज के टाइम्स बढ़ा है तो बस यहीं पे के का एक्स्ट्रा फैक्टर आ रहा है, हेंस फोर्स में भी के का फैक्टर आना चाहिए, है ना। तो इसलिए आप देख रहे हैं फोर्स में कितने का फैक्टर आ रहा है बेटा, के का फैक्टर आ रहा है। डन, यस। तो ये सारे के सारे पैरामीटर्स मैंने आपके लिख दिए हैं। एक लास्ट में ना एक इलेक्ट्रिक फील्ड बच रहा है। इलेक्ट्रिक फील्ड में आप बोलोगे कि जो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड है, यहां पे लिखता हूं ना नेट इलेक्ट्रिक फील्ड, इसका फॉर्मूला होता है सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट। अभी मैंने यहां पे क्या कहानी सुनाई कि अगर पोटेंशियल सेम है, डिस्टेंस सेम है, V बराबर ईडी होता है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड भी सेम रहेगा। अब इसको यहां पे मैं आपको प्रूफ करके दिखाता हूं। देखो देखो sigma by epsilon naught formula होता है, तो यहां पे तो सिग्मा बाय एप्सिलॉन नॉट ही रहा। अब सोचो जब आपने डाइलेक्ट्रिक लगा दिया तो चार्ज के टाइम्स बढ़ा है ना, तो ऊपर के का फैक्टर आएगा, बिल्कुल आएगा, ऊपर के टाइम्स सिग्मा हो गया, और नीचे एप्सिलॉन नॉट में भी तो के मल्टीप्लाई करोगे, ये तरीका है ना, जैसे कूलॉम्ब्स लॉ में करते थे, एप्सिलॉन नॉट जहां जहां दिखता था वहां के से मल्टीप्लाई, तो यहां पे भी आप के से बेटा मल्टीप्लाई कर देंगे, तो epsilon naught into epsilon R या फिर के कह लो, तो ये के और ये के चेंज हो गया, मतलब कैंसिल हो गया। तो अगर देखा जाए तो सी जो है वो के टाइम्स इंक्रीज हुआ, V जो है वो सेम रहा, ठीक है ना। और अगर आप चार्ज की बात करें तो K टाइम्स इंक्रीज हुआ, एनर्जी की बात करें तो K टाइम्स इंक्रीज हुआ, फोर्स की बात करें तो K टाइम्स इंक्रीज हुआ, और इलेक्ट्रिक फील्ड की बात करें तो सेम रहा। इस टेबल को बढ़िया से दो तीन बार रिवाइज करना, यहां से कोई भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकता है। बोलेंगे कि भाई बैटरी को हमने कनेक्टेड रखा, डाइइलेक्ट्रिक लगा दिया, बताओ एनर्जी कितने टाइम्स बढ़ी घटी क्या हुई, है ना। ये एनालिसिस आपको आनी चाहिए। More than remembering things you should understand things कि कैसे किया गया है। अब देखो, अब ये हो गया ना तो ये बहुत आसान हो जाएगा आपके लिए। आओ इधर आते हैं, है ना। इसमें क्या है बेटा, इसमें मैंने चार्ज को कांस्टेंट रखा है, ये याद रखना। इसमें मैंने बैटरी हटा दी है, ये दूसरा केस है, बैटरी मैंने हटा दी है। बैटरी हटा दी तो क्या होगा भाई? सर अगर आपने बैटरी हटा दी तो इसका मतलब चार्ज कहीं जा नहीं पाएगा, चार्ज सेम ही रहेगा। तो शुरू करते हैं, देखो यहां लिखते हैं बिफोर इंसर्टिंग डाइइलेक्ट्रिक, ठीक है, यहां लिखते हैं बेटा आफ्टर इंसर्टिंग डाइइलेक्ट्रिक, और यहां लिखते हैं कितने का फैक्टर आया है ना, कितने के फैक्टर से चेंज हुआ मामला, ठीक है। शुरू करते हैं, पहला फैक्टर क्या लिखा था हमने, हमने पहला फैक्टर लिखा था सी। देखो भाई capacitance, ठीक, पहले तो epsilon naught A by D ही रहा होगा, ठीक, बाद में क्या हुआ होगा, epsilon naught A by D में कितने का फैक्टर आ गया होगा, के का। भाई इसको थोड़ा ना बदल पाओगे तुम, ये तो, ये तो सत्य है भाई। एप्सिलॉन नॉट में के का मल्टीप्लीकेशन कर दो, तो capacitance का अगर फैक्टर देखा जाए के टाइम्स इंक्रीज हुआ है। अब मैं सेकंड यहां पे पोटेंशियल लिखा था क्योंकि वो सेम था, इसमें चार्ज लिखता हूं, है ना भाई, लिख देता हूं ना कि चार्ज सेम है। तो चार्ज अगर यहां पे सीवी था तो यहां पे भी कितना रहा, सीवी ही रहा, सीवी ही रहा, है ना। चार्ज जो है वो सेम रहा, चार्ज डिड नॉट चेंज. आप चाहो तो सेम सेम भी लिख सकते हो, है ना, चार्ज की वैल्यू बदली नहीं है। अब मेरे मन में एक सवाल आया, मैं यहां पे लिखता हूं चार्ज अगर Q था, Q था, Q ही रहा, है ना, यानी कि यहां पे ये सेम रहा। अब मेरे मन में एक सवाल आया कि यार capacitance बढ़ा है लेकिन चार्ज सेम है, तो बेचारे इस पोटेंशियल का क्या हुआ होगा। तो पोटेंशियल का फॉर्मूला देखो, यहां से निकालो, पोटेंशियल का फॉर्मूला क्या होगा, Q अपॉन C, है ना। तो फॉर्मूला लिखते हैं बेटा Q अपॉन C। अच्छा, बिना डाइइलेक्ट्रिक डाले ये तो Q अपॉन C ही रहा होगा, चार्ज Q और capacitance C। लेकिन जब आपने डाइइलेक्ट्रिक लगा दिया तो चलो चार्ज तो उतना ही है, लेकिन C जो है वो तो K टाइम्स बढ़ चुका है ना डाइइलेक्ट्रिक डालने के बाद, तो यानी कि यहां पे आ जाएगा KC, क्या आ जाएगा KC। अब आप कंपेयर करो, ये Q बाई C और ये Q बाई KC, मतलब वन बाई K, ओहो, मतलब वन बाई K के फैक्टर से डिक्रीज हुआ। आपको अगर ऐसा लग रहा था कि सारे फैक्टर्स तो K से ही चेंज होते हैं, रट लेता हूं, ऐसा नहीं है, वन बाई के भी आता है, यहां आया ना, वन बाई के से डिक्रीज हुआ, तो hence potential has reduced, potential has बेटा रिड्यूस्ड।
अच्छा एक चीज और, मान लो इलेक्ट्रिक फील्ड की बात करता हूं, इलेक्ट्रिक फील्ड होता है बेटा पोटेंशियल इंटू डी, है ना। इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर मत लिखो यहाँ पे, है ना, वेक्टर मत लिखो क्योंकि वेक्टर फॉर्म में नहीं लिख रहा हूं। इलेक्ट्रिक फील्ड बराबर पोटेंशियल टू डिस्टेंस। अब देखो शुरू में, शुरू में इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी रही होगी, पोटेंशियल टू डिस्टेंस, बट बाद में देखो पोटेंशियल कितना हो गया, डिवाइडेड बाई के, वन बाई के का फैक्टर से डिक्रीज हुआ है, तो यहां आ जाएगा वी डी अपॉन के, यानी इलेक्ट्रिक फील्ड भी वन बाई के के फैक्टर से डिक्रीज होगी। जो पोटेंशियल करेगा इलेक्ट्रिक फील्ड को वही करना पड़ेगा क्योंकि डिस्टेंस कांस्टेंट है, डिस्टेंस में चेंज नहीं कर रहा हूं, V बराबर ईडी होता है ना, डिस्टेंस कांस्टेंट है। जो इलेक्ट्रिक फील्ड कर रही है वो पोटेंशियल करेगा, जो पोटेंशियल कर रहा है इलेक्ट्रिक फील्ड। आप देखो ना यहां पे आप देखोगे तो पोटेंशियल कैसा हुआ था, सेम रहा था इस वाले केस में, तो आप देखो इलेक्ट्रिक फील्ड भी बिल्कुल सेम रहा है, है ना, ये इसका लिखा हुआ है ना यहाँ पे, ये सेम है, ठीक है ना, ये इसका लिखा है। पोटेंशियल सेम तो इलेक्ट्रिक फील्ड सेम, पोटेंशियल के वन बाई के से डिक्रीज, वन बाई के के फैक्टर से डिक्रीज, तो इलेक्ट्रिक फील्ड भी वन बाई के के फैक्टर से डिक्रीज। अब आते हैं बेटा देखो, अब आते हैं बेटा एनर्जी पे आते हैं बेटा देखो, और क्या बच गया, एनर्जी बच गया और फोर्स ना है, ठीक है, एनर्जी लिख लेते हैं पहले। अच्छा एनर्जी देखना आप, है ना, एनर्जी का फॉर्मूला होता है हाफ सी वी स्क्वायर होता है ना, ठीक है, तो हाफ सी वी स्क्वायर, आप चाहो तो Q square by two C भी लगा सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, देख लेना कौन कौन सा फैक्टर कितना कितना चेंज हुआ। तो शुरू में हाफ सी वी स्क्वायर ही रहेगा, capacitance सी है और पोटेंशियल we है, है ना। ये थोड़ा मिसअलाइन सा दिख रहा है ना, थोड़ा सा नीचे लिख लूं इसको, एक काम करता हूं एक लाइन ड्रॉ कर देता हूं ताकि बेटर रहेगा ना समझने में। ये देखो, अच्छा ये ऐसा आ गया, ठीक, कोई बात नहीं, ठीक। अब देखो एनर्जी कितना होता है भाई, हाफ सी वी स्क्वायर। अब यहां पे तो हाफ सी वी स्क्वायर ही रहेगा बिफोर में, बट आफ्टर में क्या होगा सोचो। आफ्टर में capacitance जो है वो के टाइम्स बढ़ा है, है ना, तो capacitance सी में के का फैक्टर आया, तो मैं लिखूंगा हाफ तो हाफ ही रहा, capacitance हो गया के सी, और पोटेंशियल में वन बाई के का आया, कहां लिखा है, ये रहा, पोटेंशियल में वन बाई के, लेकिन यहां पे पोटेंशियल का स्क्वायर है, तो स्क्वायर से क्या होगा, वन अपॉन के का स्क्वायर, तो जो फैक्टर आया वो आया वन अपॉन के का स्क्वायर इंटू वी स्क्वायर। तो आप देखेंगे अगर ये के और ये कैंसिल होगा तो आपको मिलेगा वन बाई के से डिक्रीज हो रहा है एनर्जी। मतलब अगर इनिशियल एनर्जी थी हाफ सी वी स्क्वायर, है ना, तो देख रहे हो आप, देखो ध्यान से बेटा, ये ऊपर का के कैंसिल हुआ, नीचे का एक के कैंसिल हुआ, तो अब आंसर आ रहा है one by K C V square, one by K C V square. कहने का मतलब मैं ये कह रहा हूं कि अगर energy initial half C V square था तो एनर्जी फाइनल कितना है, half C V square into one by K. समझे मेरी बात? और मान लो तुम चेंज निकालोगे, अगर चेंज फाइनल माइनस इनिशियल, तो दिस माइनस दिस करोगे, दिस माइनस दिस करोगे, है ना, या फिर इनिशियल माइनस फाइनल, व्हाटएवर जो भी आपको करना है, तो हाफ सी वी स्क्वायर बाहर आ जाएगा और वन बाई के माइनस वन ऐसे आ जाएगा, है ना भाई। हाफ सी वी स्क्वायर दोनों में कॉमन है, यहाँ पे वन बाई के, यहाँ पे वन है। अच्छा अब आते हैं लास्ट फैक्टर पे, जो कि है बेटा फोर्स।
फोर्स का फॉर्मूला क्या बताया था मैंने? Basically electric field multiplied by distance, है ना, electric field multiplied by distance. अब सोचो, अब सोचो, अरे डिस्टेंस बोल रहा हूं, कुछ भी बोल रहा हूं मैं, electric field multiplied by charge, है ना, electric field multiplied by charge. तो electric field by second plate multiplied by charge of first plate. अब देखो इलेक्ट्रिक फील्ड में कितने का फैक्टर है? वन बाई के का। और चार्ज में कितने का फैक्टर है बेटा? सेम है वो, है ना, चार्ज जो है आपका वो सेम है। इसको ना अच्छे से समझते हैं, है ना, इसको बहुत अच्छे से समझते हैं। इसको हम लोग ना अलग से ड्रॉ करके एक बार समझते हैं, ठीक है। अलग से यहां पे स्लाइड ले लूं मैं। अच्छा, लास्ट टाइम फोर्स क्या रहा था? सेम रहा था, चलो यहीं से हो जाएगा, कोई नहीं। मान लो यहां पे मेंबर को फोर्स लिखना तो मैं लिखूंगा E into Q, E into Q. But जब यहां पे लिखना है तो इलेक्ट्रिक फील्ड में कितने का फैक्टर है? वन बाई के का, है ना। इलेक्ट्रिक फील्ड में हो गया बेटा वन बाई के, लेकिन चार्ज क्या रहा? सेम, चार्ज रहा सेम। तो इलेक्ट्रिक फील्ड हो गया one by K into E और चार्ज रहा सेम, तो कितने का फैक्टर आ रहा है बेटा? वन बाई के से डिक्रीज हो रहा है, है ना। जो चार्ज तो सेम है, चार्ज तो बदल नहीं रहा, ये चार्ज सेम है, बस इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो वन बाई के हो गई। तो इलेक्ट्रिक फील्ड वन बाई के हो गई तो भाई फोर्स भी वन बाई के हो जाएगा। अब ये सारा का सारा आपका टेबल तैयार है। अगर इसको कोई रटने बैठेगा तो बहुत दिक्कत में आ जाएगा, लेकिन अगर कुछ किसी ने उस फ्लो के साथ समझा जिस फ्लो के साथ मैंने पढ़ाया है तो कभी गलती नहीं होगी। अब देखो पीवाईक्यू सॉल्व करो आप, आओ। अच्छा इसका स्क्रीनशॉट लेना है अगर तो ले सकते हैं आप, है ना। If you want to take screenshot please take it. Done. चलो देखो क्वेश्चन पढ़ते हैं। ये पीवाईक्यू में आया था, है ना। उसने एक वर्ड लिखा disconnected from the battery. Battery को हमने डिस्कनेक्ट कर दिया है, देखो लिखा है ना, connected to a cell and then disconnected. Battery गई, बैटरी गई तो मैंने सोचा कौन सा केस होना चाहिए, पहला वाला कि दूसरा वाला। इसमें तो बैटरी कनेक्टेड रहता है तो पोटेंशियल कांस्टेंट, बैटरी डिस्कनेक्टेड तो ये वाला आ जाता है चार्ज कांस्टेंट। तो चार्ज कांस्टेंट मैंने देखा, चार्ज कांस्टेंट पे मैंने फोकस किया। अगर आंसर की बात करें तो आंसर तो मेरा 10 सेकंड में आ गया, क्योंकि सी ऑप्शन में लिखा था charge will not be conserved, जबकि ये कंडीशन ही है कि जैसे ही आपने बैटरी कनेक्ट डिस्कनेक्ट किया चार्ज कांस्टेंट रहेगा। हेंस ये ऑप्शन गलत है और गलत ही ढूंढना है तो मेरा ऑप्शन सी है, आंसर आ गया। अब देखते हैं बाकी सही कैसे हैं। बोलता है energy stored in the capacitor decreases K times. Decreases K times मतलब वन बाई के का फैक्टर एनर्जी। अब देखो मैंने वही पढ़ाया कि आपको यहां पे चेक करो, पढ़ा दिया मैंने सारा। एनर्जी कहां लिखा है, ये कितने का फैक्टर है, वन बाई के से डिक्रीज हुआ है, हो गया है ना, हो गया। अच्छा दूसरा ऑप्शन पढ़ते हैं, सही है कि नहीं है, तो ये सही है इसलिए मेरा आंसर नहीं है क्योंकि मुझे इनकरेक्ट ढूंढना था। दूसरा देखो, the change in energy is half C V square one by K minus one. Even ये भी मैंने अभी कैलकुलेट कराया था आपको, देखो कहां पे कराया था, ये देखो, initial energy half CV square, final energy half CV square into one by K. Difference ले लो, फाइनल माइनस इनिशियल, चेंज आ जाएगा, चेंज में ये बाहर one by K minus one, यही दिया ऑप्शन में, सही है ना भाई। तो चेंज इन एनर्जी यहां अलग हो सकती है, यहां अलग हो सकती है, आपको देखना कौन सा केस है। अपना तो चार्ज कांस्टेंट वाला केस है, तो पहले एनर्जी हाफ सीवी स्क्वायर थी, बाद में देखो वन बाई के का फैक्टर आ गया, तो वह हाफ मतलब half CV square into one by K हो गया, तो फाइनल माइनस इनिशियल करोगे, हाफ सीवी स्क्वायर बाहर one by K minus one, तो आंसर आ गया। बट अगर यही चीज इस केस में पूछी जाती तो देखो एनर्जी ना के से बढ़ी थी, मतलब बाद में के का फैक्टर आया था, वन बाई के का नहीं। इसमें अगर आप चेंज एनर्जी निकालोगे तो half CV square K minus one आएगा ब्रैकेट के अंदर, के माइनस वन, यहां के यहां वन, इसमें क्या है one by K minus one, ठीक है। तो हमारे केस में हमारा तो चार्ज कांस्टेंट वाला केस है ना ये वाला ना, तो one by K minus one. तो देखते हैं ऑप्शन बी सही है कि नहीं है भाई। कह रहा है change energy half CV square one by K minus one, ये भी सही है। अब चूंकि सही है इसलिए मेरा आंसर नहीं हो सकता, वो आंसर तो सी आप देख ही चुके हैं। Potential difference between the plates decreases K times, check करो मैंने सही लिखवाया है। Potential difference between the plates decreases K times, decreases K times मतलब वन बाई के के फैक्टर से डिक्रीज, बिल्कुल सही है। अब आप पैरामीटर्स गिन लो, इसमें से कुछ भी आ सकता है एग्जाम में। एक दो तीन चार पांच छह, छह क्वेश्चन यहां से बन सकते हैं। फोर्स पूछ ले कि फोर्स का क्या होगा अगर पोटेंशियल कांस्टेंट है, तो आप बोलोगे फोर्स सेम रहता है, पूरा एनालिसिस करा दिया मैंने आपको। इसका पूछ सकता है छह फैक्टर बेटा, एक दो तीन चार पांच छह। टेक्निकली एक एग्जामिनर छह इधर से और छह इधर से बारह क्वेश्चंस बना सकता है इस एक टॉपिक के ऊपर, Insertion of Dielectric. जैसे उसने ये फिक्स किया कि चार्ज कांस्टेंट है कि पोटेंशियल कांस्टेंट है, एक केस हो गया। अब एक केस के अंदर छह क्वेश्चंस बन सकते हैं, क्या पता कंपेयर करने को बोल देगा, कुछ भी आ सकता है। तो आपको ये नहीं सोचना है कि कैसे पूछेगा, आपको इस पे फोकस करना है कि मेरे को सब आना चाहिए और रटा नहीं होना चाहिए कुछ भी। ये रटना बहुत गलत होगा यहां पे बेटा, है ना, यहां पे रटना बहुत गलत होगा। भले ही मैंने टेबल के फॉर्म में सब लिखवा दिया, बट ये मत सोचना कि मैं ना रट के एग्जाम में चला जाऊंगा कि ये सेम रहता है, ये के से बढ़ता है, ये वन बाई के से घटता है, वहां जाके कंफ्यूज हो जाओगे, कौन बढ़ता था कौन घटता था कौन सेम रहता था, कुछ याद नहीं आएगा। इसीलिए कह रहा हूं कंसेप्ट के साथ जाना, जिस फ्लो में मैंने आपको पढ़ाया है उसी के साथ जाना। सबसे पहले capacitance, वो तो हमेशा बढ़ता है के टाइम्स, जो दोनों ही केस में बढ़ता है बेटा। उसके बाद आप देखो कांस्टेंट क्या है, इसमें पोटेंशियल, इसमें चार्ज। उसके बाद वहां से चार्ज निकाला, यहां से पोटेंशियल निकाला, फिर आप जाओ एनर्जी में, चाहे इलेक्ट्रिक फील्ड में, चाहे यू में, उसका फॉर्मूला कुछ भी हो सकता है। पहले यू निकाल लिया, पहले, पहले ये, बट ये तीनों आपको पहले निकालने पड़ेंगे, सी वी और क्यू, सी वी और क्यू, क्योंकि बाकी सब इसी पे डिपेंड करते हैं। देखो ना, यहां ये वी पे डिपेंड करता है, ये सी और वी पे, ये क्यू पे, इसलिए सी वी और क्यू सबसे पहले पता कर लो, बाकी तीन आप निकाल लोगे, ठीक है।
तो ये 30 मिनट का सेशन आपको कैसा लगा है बताइएगा जरूर मुझे। और बेटा अगर एमवी सैट में अभी तक आपने एनरोल नहीं किया है तो कर लीजिए, mega Vedantu scholarship aptitude test है ना, एडमिशन टेस्ट सॉरी। और इसमें क्या मिल रहा है आपको, एक करोड़ से ज्यादा के प्राइसेस एंड रिवॉर्ड्स मिल रहे हैं। ढाई लाख से ज्यादा बच्चों के साथ कंपीट करने का आपको मौका मिल रहा है। अगर अच्छा कर दिया एग्जाम में तो हंड्रेड परसेंट तक की स्कॉलरशिप मिल जाएगी वेदांतु कोर्सेज के ऊपर। बेटा आपको इसके साथ साथ बहुत सारी काउंसलिंग की गाइडेंस मिल जाएंगी जब आपको जरूरत होगी। आप रजिस्टर कर लोगे काउंसलिंग के लिए, आप वैलिड हो जाओगे, आपको गाइडेंस मिलेगी हमारी तरफ से। दूसरा स्टडी मटेरियल्स भी बहुत सारे मिल जाएंगे आपको। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, वो neet वाली एक फील आ जाएगी कि यार ठीक है, कंपटीशन वाली थोड़ी सी फील आई, ए I R कितना आया थोड़ा सा पता चलेगा, ठीक है। चलिए, तो ये कंसेप्ट आपको I hope अच्छा लगा होगा। बहुत अच्छा क्वेश्चन बनता है बेटा, इससे अच्छे से पढ़ लेना और ऐसे ही एक फॉर्मूला नोट्स बना के मस्त लिख देना, ठीक है, अपने कॉपी के अंदर। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में बेटा, तब तक के लिए bye, have a nice day, see you soon.